नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Khabar HP और आइए वक्त हो गया हिमाचल प्रदेश के ताजा और बड़ी खबरों को जानने का। बताएंगे सभी खबरें एक एक करके एवं विस्तार से। उससे पहले आप हिमाचल प्रदेश के किस जिले से न्यूज को देख रहे हैं कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। साथ ही सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं आज की पहली बड़ी खबरें।
हिमाचल प्रदेश में 12,000 से ज़्यादा खाली पड़े पदों पर जल्द हो सकती है भर्ती, शिक्षा विभाग की हुई रिव्यू बैठक। जय हिमाचल प्रदेश के शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने सोमवार को शिक्षा विभाग की समीक्षा बैठक की। यह पहली बार था। वहीं आपको बता दें कि जब शिक्षा विभाग का जिम्मा संभालने के बाद उन्होंने समीक्षा बैठक की अध्यक्षता की। इस बैठक में शिक्षा के सीपीएस आशीष बुटेल भी मौजूद रहे। वहीं बैठक में शिक्षा विभाग में खाली पड़े पदों और ट्रांसफर पॉलिसी को लेकर विस्तार से चर्चा हुई है। वहीं बैठक खत्म होने के बाद हिमाचल प्रदेश के शिक्षा मंत्री रोहित ठाकुर ने कहा कि बैठक में शिक्षा विभाग में खाली पड़े बारह हजार पदों को भरने को लेकर चर्चा हुई है। इन पदों को चरणबद्ध तरीके से भरा जाएगा। अब दुश्मन के रडार की नजर से बचेंगे सैन्य ठिकाने, आईआईटी मंडी ने तैयार किया आर्टिफिशियल मटेरियल। ये भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान मंडी के शोधकर्ताओं ने एक शोध में किया है जिससे दुश्मन के देश के रडार हमारे सैन्य उपकरणों को नहीं देख पाएंगे। वहीं दरअसल शोधकर्ताओं ने ऐसा आर्टिफिशियल मटेरियल तैयार किया है जो हमारे खुफिया सैन्य वाहनों या खुफिया ठिकानों को दुश्मन के रडार की नज़र से बचा सकता है। वहीं शोधकर्ताओं का दावा है कि यह मटेरियल रडार फ्रीक्वेंसी की बड़ी रेंज को एब्जॉर्ब करने में सक्षम है, फिर चाहे रडार के सिग्नल जिस दिशा से उनके टारगेट को निशाना बनाए। वहीं आपको बता दें कि इस मटेरियल का इस्तेमाल खुफिया सैन्य वाहनों और खुफिया सैन्य ठिकानों की खिड़कियों और कांच के पैनलों को सुरक्षा कवच देने के लिए भी किया जा सकता है। लूनापुर हादसा, भरमौर में पावर प्रोजेक्ट को दो करोड़ की पेनल्टी, दस दिन में बनेगा बेली ब्रिज। जे लोक निर्माण विभाग ने भरमौर के चोली पुल हादसे के लिए जिम्मेदार पावर प्रोजेक्ट को दो करोड़ की पेनल्टी लगाई है। इस पेनल्टी से लोक निर्माण विभाग अब चोली में बेली ब्रिज का निर्माण करेगा। वहीं विभाग ने महज 48 घंटे में चोली पुल हादसे की जांच पूरी कर ली है और इसके बाद अब पावर प्रोजेक्ट को जल्द से जल्द धनराशि की अदायगी के आदेश दिए हैं। वहीं आपको बता दें कि खास बात यह है कि बिजली प्रोजेक्ट पेनल्टी को भरने के लिए तैयार हो गया है। हिमाचल प्रदेश में 12000 फीट की ऊंचाई पर आइस स्केटिंग प्रतियोगिता संपन्न, बना विश्व रिकॉर्ड। जय हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिला के नाको प्राकृतिक झील में दो दिवसीय राष्ट्रीय long track ice skating championship का आयोजन किया गया। वहीं नाको गांव के मुख्य लाभा समापन के मौके पर विशेष रूप से मौजूद रहे। वहीं प्रतियोगिता के समापन के साथ ही 12000 फीट की ऊंचाई पर राष्ट्रीय स्तरीय लॉन्ग ट्रैक चैंपियनशिप करवाने का एक विश्व रिकॉर्ड भी बन गया है। इस long track ice skating championship में तेरह से पंद्रह और सोलह से उन्नीस महिला एवं वरिष्ठ महिला पुरुष कैटेगरी के खिलाड़ी ने अपना दमखम दिखाया। प्रतियोगिता में पंद्रह राज्यों के सत्तर खिलाड़ियों ने भाग लिया। वहीं मुख्य अतिथि द्वारा विजेताओं को मेडल देकर सम्मानित किया गया। उन्होंने कहा कि इन विजेताओं का चयन आगामी प्रतियोगिता के लिए किया जाएगा।
हिमाचल के अस्पतालों में अब दो साल तक के बच्चों को रोजाना टीकाकरण की सुविधा। Himachal Pradesh में दो साल तक के बच्चों को अब मेडिकल कॉलेजों और क्षेत्रीय अस्पतालों में रोजाना टीकाकरण की सुविधा मिलेगी। अभी तक सप्ताह में सिर्फ बुधवार को बच्चों को टीकाकरण की सुविधा मिल रही थी। वहीं स्वास्थ्य विभाग ने राष्ट्रीय टीकाकरण शेड्यूल में परिवर्तन किया है। इसके चलते अब बच्चों को रोजाना पात्रता के अनुसार OPV, IPV, RVPV, MR, DPT और बूस्टर का टीकाकरण लगाया जाएगा। इसके लिए स्वास्थ्य निदेशालय से प्रदेश के सभी जिलों के मुख्य चिकित्सा अधिकारियों को निर्देश जारी कर दिए हैं। वहीं आपको बता दें कि मुख्य चिकित्सा अधिकारी कुल्लू डॉक्टर नागराज पवार ने कहा कि स्वास्थ्य निदेशालय ने प्रदेश के सभी मेडिकल कॉलेजों और क्षेत्रीय अस्पतालों में शून्य से दो साल के तक पात्र बच्चों को रोजाना टीकाकरण करने के निर्देश जारी कर दिए हैं। गोहर की चांदनी को Dada Saheb Phalke best actress award. जे सोनी टीवी के कामना धारावाहिक में बेहतरीन अदाकारी के लिए मंडी के गोहर से संबंध रखने वाली अभिनेत्री चांदनी शर्मा को दादा साहब फाल्के टीवी अवार्ड से नवाजा गया है। वहीं आपको बता दें कि रविवार देर रात सेंटा क्रूज स्थित ताज होटल में हुए अवार्ड शो में उन्हें यह सम्मान मिला। लाहौल स्पीति में हिमस्खलन से दो की मौत, एक लापता, रेस्क्यू जारी। Himachal Pradesh के लाहौल और स्पीति जिले के चिक्का के पास कल दोपहर करीब तीन बजे हुए हिमस्खलन में दो लोगों की मौत हो गई। वहीं एक लापता होने की खबर है। राज्य आपातकालीन संचालन केंद्र ने इसकी जानकारी दी। वहीं केंद्र ने बताया कि कम तापमान और दृश्यता के कारण बचाव के प्रयास बंद कर दिए गए। वहीं सोमवार से बचाव अभियान फिर शुरू होगा। हरित एकीकृत योजना में खर्च होंगे 2500 करोड़, विश्व बैंक ने दिखाई दिलचस्पी। जब मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने सोमवार को शिमला में विश्व बैंक के दक्षिण एशिया क्षेत्र के क्षेत्रीय निदेशक जॉन रूमे के नेतृत्व में विश्व बैंक की टीम के साथ बैठक के दौरान प्रदेश को हरित ऊर्जा बनाने का अवधारणा पर चर्चा की। इस दौरान विश्व बैंक की सहायता से वर्ष 2025 तक प्रदेश को हरित ऊर्जा राज्य बनाने के लक्ष्य को प्राप्त करने के उठाए जाने वाले विभिन्न कदमों पर भी चर्चा हुई। इस दौरान विश्व बैंक ने 2500 करोड़ के ग्रीन रेजिलिएंट इंटीग्रेटेड प्रोग्राम में रुचि दिखाई। उन्होंने कहा कि विश्व बैंक की टीम के इस दौ, इस दौरे के सफल परिणाम सामने आएंगे, जिससे प्रदेश सरकार की ओर से Himachal Pradesh को वर्ष 2025 तक हरित ऊर्जा राज्य बनाने के लक्ष्य को पाने में सहायता मिलेगी। वहीं प्रदेश सरकार ने आगामी नौ महीनों में 200 मेगावाट का सौर ऊर्जा संयंत्र स्थापित करने का लक्ष्य निर्धारित किया है। ब्रेस्ट कैंसर समेत पचहत्तर दवाइयों को इंजेक्शन के दाम तय। जे देश में ब्रेस्ट कैंसर के इंजेक्शन, फंगस, गुर्दे की विफलता, इन्फेक्शन, हृदय रोग, अल्सर, माइग्रेन की दवा समेत अन्य कई दवाइयों के दाम तय कर दिए हैं। इनमें कई दवाइयाँ ऐसी है जो काफ़ी महंगी भी हो गई है। वहीं कई दवा ऐसी है जिनके दाम हर वर्ष दस फीसदी तक बढ़ाए जाएंगे। वहीं निर्धारित कीमतों से अधिक पर बेचने पर विभाग सख्त कार्रवाई करेगा। इन दवाइयों के थोक मूल्य और खुदरा मूल्य तय किए गए हैं। वहीं राष्ट्रीय औषधि मूल्य निर्धारण प्राधिकरण ने यह मूल्य तय किए हैं।
सत्ताईस फरवरी से होगी एमबीबीएस सेकेंड प्रोफेशनल सप्लीमेंट्री परीक्षाएं। जे MBBS second professional supplementary theory परीक्षाएं सत्ताईस फरवरी से शुरू हो रही है। इसके लिए अटल मेडिकल एंड रिसर्च विश्वविद्यालय ने शेड्यूल और डेट शीट जारी कर दी है। वहीं शेड्यूल के मुताबिक पंद्रह से सत्रह फरवरी तक ऑनलाइन फॉर्म भरे जाएंगे। वहीं बीस तक परीक्षाओं की फीस भरने की अंतिम तिथि होगी, जबकि इसके बाद दो हज़ार रुपये लेट फीस भरनी पड़ेगी। वहीं बाईस फरवरी तक परीक्षा फॉर्म भरने के लिए संबंधित कॉलेज के प्राचार्य से सत्यापित करवाने की अंतिम तिथि होगी। चौबीस फरवरी को अभ्यर्थियों की ओर से अपने प्रवेश पत्र डाउनलोड किए जा सकेंगे। वहीं आपको बता दें कि परीक्षाएं सत्ताईस फरवरी से शुरू होंगी और छह मार्च तक चलेंगी। जिले में नौ और दस फरवरी को भारी बारिश का पूर्वानुमान। ये क्षेत्र में चौदह किलोमीटर से लेकर बत्तीस किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। वहीं मौसम विभाग बरठी द्वारा जारी एडवाइजरी में तीस से तिहत्तर प्रतिशत सापेक्ष आर्द्रता बनी रहेगी, जबकि वायु दाब नौ सौ पचपन से नौ सौ उनसठ एच पी ए रहेगा। वहीं वर्तमान में जिला का अधिकतम तापमान चौबीस डिग्री सेल्सियस व न्यूनतम तापमान सात डिग्री सेल्सियस आंका गया है। अगले पाँच दिनों में नौ और दस फरवरी को बारिश होने की संभावना है। वहीं कृषि विज्ञान केंद्र बरठी के प्रभारी डॉक्टर सुमन ने लोगों को चेताया कि आगामी नौ और दस फरवरी को भारी बारिश हो सकती है। मौसम विभाग ने दो दिन के लिए अलर्ट जारी किया है। घुमारवीं की कनिका को संस्कृति मंत्रालय ने पचहत्तर हजार रुपये देकर किया सम्मानित। जे स्वामी विवेकानंद राजकीय महाविद्यालय घुमारवीं की छात्रा कनिका शर्मा को भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय ने यूनिटी इन क्रिएटिविटी के ग्रैंड फिनाले में प्रमाण पत्र, स्मृति चिन्ह और पचहत्तर हजार रुपये का पुरस्कार दिया। वहीं आपको बता दें कि महाविद्यालय के सब पाठ्य गतिविधियों के संयोजक प्रोफेसर सुरेश शर्मा ने बताया कि पाँच फरवरी को दिल्ली के चाणक्यपुरी में आयोजित इस कार्यक्रम के ग्रैंड फिनाले में यह पुरस्कार संस्कृति राज्य मंत्री अर्जुन राम मेघवाल और राज्य मंत्री मीनाक्षी लेखी ने संयुक्त रूप से प्रदान किया। धर्मशाला स्टेडियम में इस बार हो सकते हैं आईपीएल के दो मैच। जी अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम धर्मशाला में करीब 10 साल बाद फिर इंडियन प्रीमियर लीग के एक या दो मैच हो सकते हैं। इसके लिए तैयारियां चल रही है। टेस्ट मैच और आईपीएल के लिए पिछले दिनों बीसीसीआई के ब्रॉडकास्टर टीम ने भी धर्मशाला स्टेडियम का मुआयना किया था। उन्होंने टेस्ट मैच सहित आईपीएल मैचों की संभावनाओं के चलते मैदान सहित स्टैंड, पवेलियन और कमेंटेटर रूम का जायजा लिया। चलिए मैं चलते हैं आज की आखिरी खबर। हिमाचल के ऊंचाई वाले भागों में बर्फबारी, एक सौ छियालीस सड़कें और छियालीस बिजली ट्रांसफार्मर ठप। जो हिमाचल प्रदेश में मौसम ने करवट बदली है। प्रदेश के ऊंचाई वाले क्षेत्रों रोहतांग, किलाड़, भरमौर और मनाली में सोमवार को ताजा बर्फबारी हुई। वहीं राजधानी शिमला में हल्की बूंदाबांदी हुई। प्रदेश की ऊंची चोटियों पर बारिश से लद्दख हो गई है। जिला चंबा के कबायली क्षेत्र पांगी का संपर्क कट गया है। वहीं सोमवार शाम तक हिमाचल प्रदेश में एक सौ छियालीस सड़कें, छियालीस बिजली ट्रांसफार्मर और आठ पेयजल योजनाएं ठप रही। वहीं आपको बता दें कि भारी बर्फबारी के चलते कबायली क्षेत्र पांगी तक अब सिर्फ हवाई सेवा के जरिए ही पहुंचा जा सकता है। वहीं पर्यटन नगरी मनाली में भी सोमवार को ताज़ा बर्फबारी हुई। दोस्तों, आज की शानदार खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। आपके द्वारा चैनल को लाइक किया जाना, सब्सक्राइब किया जाना और शेयर किया जाना हमारे मोटिवेशन का सोर्स है।